नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल होम साइंस में, जिसमें मैं आज आप सभी को पढ़ाने वाली हूँ एमए प्रथम वर्ष का प्रथम प्रश्न पत्र आहार एवं पोषण विज्ञान। जी हाँ बच्चों, जिसमें मैंने आज का टॉपिक आप सभी के लिए लिया है आधारीय चयापचय दर। जी हाँ, Basal Metabolic Rate. और ये इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे वो अपने एमए की तैयारी अच्छे से कर सकें। आगे देखते हैं क्या है हमारा आधारीय चयापचय दर से आशय। जी हाँ बच्चों, meaning of basal metabolic rate. जैसा कि आप सबको पता है meaning of basal metabolic rate के बारे में, इसका अर्थ जानते हैं क्या है, ऊर्जा की वह मात्रा। जी हाँ, ऊर्जा की वह मात्रा जो जीवित मनुष्य को आंतरिक क्रियाओं को क्रियान्वित करने के लिए शरीर के भार के प्रति किलोग्राम के लिए एक घंटे में प्रयोग में लाई जाती है। जैसे ऊर्जा है जो हमारे मनुष्य को जीवित रहने के लिए क्रियाएं की जाती हैं, आंतरिक क्रियाएं की जाती हैं, उनको क्रियान्वित करने के लिए जो शरीर के भार में प्रति किलोग्राम से एक घंटे में प्रयोग में लाई जाती है, वही हमारी क्या कहलाती है, चयापचय दर कहलाती है, अर्थात आधारीय चयापचय दर कहलाती है, वही हमारा BMR कहलाता है। है। इसको हम संक्षिप्त में जानते हैं। यह क्या है हमारा आधारीय चयापचय का मापन करने वाली प्रणाली को हम ऊष्मा मापी प्रणाली कहते हैं। जैसे कि आप, आप सबको पता है, जिससे हम आधारीय चयापचय दर को मापते हैं उसे हम ऊष्मामापी अर्थात कैलोरीमेट्री के नाम से जाना जाता है। ये दो प्रकार की होती हैं, एक तो हमारा होता है प्रत्यक्ष ऊष्मामापी अर्थात डायरेक्ट कैलोरीमेट्री मीट्री तथा एक होता है अप्रत्यक्ष ऊष्मामापी। जी हाँ, इनडायरेक्ट कैलोरीमेट्री कहते हैं इसको। प्रत्यक्ष ऊष्मामापी द्वारा व्यक्ति की व्यक्ति द्वारा किए जाने वाले ऊष्मा व्यय को नापा जाता है। जो व्यक्ति के द्वारा ऊष्मा को व्यय किया जाता है ऊष्मा का, उसको हम किससे नापते हैं, प्रत्यक्ष ऊष्मामापी से अर्थात डायरेक्ट कैलोरीमेट्री, कैलोरीमेट्री से। यह माप हवा बंद एवं पृथक चैम्बर में व्यक्ति को बिठाकर किया जाता है। जबकि हम अप्रत्यक्ष ऊष्मामापी को कैसे नापते हैं, ज्ञात करते हैं। इसके अंतर्गत शरीर द्वारा ग्रहण की गई ऑक्सीजन, जो शरीर के द्वारा ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है उस की मात्रा एवं शरीर द्वारा विसर्जित की जाने वाली गैस, जैसे डा-, कार्बन डाइऑक्साइड है हमारा, हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड को ही तो छोड़ते हैं, की मात्रा को ज्ञात किया जाता है। इन दोनों मात्राओं के आधार पर गणना की जाती है, उस माप को ज्ञात कर लिया जाता है जो हमारा क्या होता है, जो हमारा आधारीय चयापचय होता है, इसके माप को ज्ञात कर लिया जाता है। फिर उसके बाद क्या होता है बच्चों, देखते हैं किसी व्यक्ति के आधारीय चयापचय दर को ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, क्या करना पड़ता है, नंबर वन, क्या क्या ध्यान रखना चाहिए हमें? नंबर वन है वह व्यक्ति शारीरिक एवं मानसिक रूप से पूर्ण विश्राम की स्थिति में हो। जी हाँ, वह व्यक्ति शारीरिक एवं मानसिक रूप से पूर्ण विश्राम की स्थिति में हो, इसे भी अवश्य ध्यान देना चाहिए। और BMR ज्ञात करने के लिए सुबह नाश्ते से पहले का समय अधिक उपयुक्त होता है। जी हाँ बच्चों, सबसे पहले ये याद रखना, क्योंकि जब व्यक्ति सुबह नाश्ते नाश्ते से पहले का समय उसके लिए बहुत ही उपयोग अच्छा होता है, किंतु ऐसा ना हो सके तो व्यक्ति को बारह घंटे तक भोजन, अगर भोजन किया है तो वो बारह घंटे तक रेस्ट करे, फिर उसके बाद इसका BMR को ज्ञात किया जाता है, क्योंकि बारह घंटे अवश्य हो हो जाए भोजन करने के बाद तभी हम लोग BMR ज्ञात कर सकते हैं। नंबर थ्री है, व्यक्ति जिसकी आधारीय चयापचय दर ज्ञात करनी है वह पूर्ण जागृत अवस्था में होना चाहिए। जी हाँ, जिसकी आधारीय चयापचय हम दर ज्ञात करेंगे वो पूर्ण जागृत अवस्था में होना चाहिए। और नंबर फोर है हमारा बच्चों, उस कमरे का तापक्रम, जी हाँ, उस कमरे का टेम्परेचर ना बहुत अधिक होना चाहिए ना बहुत कम होना चाहिए, अर्थात सामान्य स्थिति में होना चाहिए उस रूम का टेम्परेचर। और हम आगे देखते हैं आधारीय चयापचय दर ज्ञात करना। जी हाँ बच्चों, अगर हम लोग आधारीय चयापचय दर ज्ञात करते हैं तो इसका एक सूत्र है बच्चों, ये सूत्र याद रखना, ये बहुविकल्पीय में भी पूछा जाता है कि आधारीय चयापचय दर के सूत्र सूत्र बताइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आधारीय चयापचय दर, आधारीय चयापचय दर का सूत्र देखते हैं, आधारीय चयापचय चयापचय दर, फिर उसके बाद हम इक्वल कर, करेंगे, फिर आधारीय स्थितियों के कुल ऊष्मा उत्पादन अर्थात कैलो किलो कैलोरी से, फिर उसके बाद हम अपॉन करेंगे, फिर कुल शारीरिक सतह क्षेत्रफल अर्थात वर्ग मीटर में इसको रखेंगे। इतना नोट कर लेना है, ये मोस्ट है। यदि आप सबको आधारीय चयापचय दर ज्ञात करने के लिए कहा जाता है तो ये सिर्फ आप सूत्र ही लिख देते हैं तो आपको नंबर पूरा पूरा मिलता है। और देखते हैं क्या है BMR, इंग्लिश में देख लेते हैं, B M R total heat in kilo और कैलोरीज अंडर कंडीशन, फिर अपॉन करके total body surface area in square metre. अब हम लोग देखते हैं आधारीय स्थितियों में कुल ऊष्मा ज्ञात करना है। जी हाँ, आधारीय स्थितियों में कुल ऊष्मा ज्ञात करना क्या है? कुल ऊष्मा निम्नलिखित तीन विधियों द्वारा ज्ञात किया जाता है। एक तो हमारा होता है प्रत्यक्ष कैलोरीमीटर और वह है हमारा अप्रत्यक्ष कैलोरीमीटर। इसके उपरांत हम लोग एक विधि का और उपयोग करते हैं, जैसे मैंने आप सबको प्रत्यक्ष ऊष्मामापी यंत्र को प्रत्यक्ष ऊष्मामापी बताया और एक अप्रत्यक्ष ऊष्मामापी बोला। अब ये हमारा तीसरा है रोथ बेनेडिक्ट स्पायरोमीटर द्वारा। ये एक यंत्र है जिसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, आधारीय चयापचय दर को ज्ञात करते हैं। उसका छः से छः छः मिनट के लिए दो बार ऑक्सीजन क्या होता है, दो बार ऑक्सीजन की मात्रा जो वह ग्रहण करता है ज्ञात कर ली जाती है। इसके पश्चात उसका औसत ज्ञात किया जाता है। अब हम लोग देखते हैं इसका चित्र देखते हैं, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है। ये चित्र पूछ भी सकता है कि चित्र बनाइए paper में, तो आप सब स्क्रीनशॉट लेकर अपने नोट्स में चित्र बनाकर प्रैक्टिस कर लें। हो सकता है इस वर्ष ये फिगर ही आ जाए आप सबको बनाने के लिए। देखते हैं क्या है यंत्र, आप सब देख पा रहे हैं रोथ बेनेडिक्ट स्पायरोमीटर, ये हमारा है। आगे देखते हैं क्या है, एक पांच प्रश्न हम लोग बहुविकल्पीय करेंगे जो मोस्ट है हमारे paper के लिए, इम्पोर्टेंट प्रश्न होंगे। बहुविकल्पीय प्रश्न आप सब स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। क्या कह रहा है हमारा प्रश्न, कह रहा है वन, शरीर को क्रियाशील बनाए रखने के लिए आवश्यक है। क्या आवश्यक है शरीर को क्रियाशील बनाए रखने के लिए? नंबर आ है तापक्रम, बा है ऊर्जा, सा है प्रोटीन और दा है हमारा खनिज लवण। तो आंसर क्या होगा बच्चों? आंसर हमारा बा होगा, क्योंकि शरीर को क्रियाशील बनाए रखने के लिए हमें किसकी आवश्यकता होती है? ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और नंबर टू है हमारा शरीर में होने वाली रासायनिक क्रियाएं होती हैं। कितनी रासायनिक क्रियाएं होती हैं? आ है हमारा दो होती हैं, बा है तीन होती हैं, सा है हमारा चार होती हैं और दा है हमारा पाँच होती हैं। तो कितनी रासायनिक क्रियाएं होती हैं? जल्दी टिक करिए। दो होती हैं। कितनी होती हैं? दो होती हैं। हमारा आंसर आ होगा। और ये रासायनिक क्रियाएं कौन कौन सी होती हैं? एक तो हमारा रचनात्मक रासायनिक क्रिया होती है जो शरीर में विकास एवं वृद्धि के लिए नवीन ऊतकों का निर्माण करती है, और एक हमारा ध्वंसात्मक होता है जिसे इंग्लिश में हम काटाबोलिक बोलते हैं और रचनात्मक को हम एनाबॉलिक बोलते हैं। याद रखना, ये हमारी शरीर में होने वाली रासायनिक प्रक्रियाएं हैं, या इम्पॉर्टेंट है, याद रखना। नंबर थ्री है हमारा आधारीय चयापचय दर ज्ञात करने के लिए पूर्व आवश्यक है। क्या आवश्यक है? आ है हमारा व्यक्ति शारीरिक एवं मानसिक रूप से पूर्ण विश्राम में की स्थिति में हो, अभी मैंने पढ़ाया आप सबको। और बा है नाश्ते से पूर्व का समय हो, सा है पूर्ण जागृत अवस्था की स्थिति हो, द है उपयुक्त सभी। तो क्या होगा? मैंने इन तीनों को बताया है, इसलिए ये आंसर उपयुक्त सभी होगा। और नंबर फोर है हमारा बच्चों, आधारीय चयापचय दर ज्ञात करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? नंबर आ है हमारा स्पेंसर का उप, उप, स्पेंसर का उपकरण, बा है रास का उपकरण, सा है बेनेडिक्ट रूथ का उपकरण, दा है हर्बर्ट का सामान्य उपकरण। तो आप सबने पहले अभी मैंने आप सबको स्क्रीन पर दिखाया, जो मैंने चित्र दिखाया था, उस चित्र में बेनेडिक्ट महोदय का नाम लिया गया था, रोथ बेनेडिक्ट स्पायरोमीटर। अर्थात बेनेडिक्ट रोथ जो थे, इन्होंने ही, इनका ही उपकरण था जिससे हम क्या करते थे, आधारीय चयापचय दर को ज्ञात करते थे। इसलिए हमारा आंसर सा सही होगा। और आखिरी प्रश्न है, आधारीय चयापचय दर पर प्रभाव डालने वाला कारक। जी हाँ, आधारीय चयापचय दर पर प्रभाव डालने वाला कारक कौन सा है? आ है हमारा त्वचा का क्षेत्रफल, बा है आयु, सा है शारीरिक संगठन, दा है उपयुक्त सभी। क्या होगा? जल्दी से आंसर दें। जी हाँ, त्वचा का क्षेत्रफल भी ज्ञात होता है, आयु भी ज्ञात होती है और शारीरिक संगठन भी। इन सब ये प्रभाव डालने वाले कारक होते हैं, ये तीनों कारक होते हैं जो हमारे आधारीय चयापचय दर पर प्रभाव डालते हैं, इसलिए हमारा आंसर उपयुक्त सभी होगा। आशा करती हूँ आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। जिनने बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, जिससे उन्हें अच्छे से एमए की तैयारी हो सके। और आप सभी का दिन अच्छा हो। जय माता रानी।